है VJ ONLINE CLASSES में। देखिए मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर टू के क्वेश्चन आगे पचास क्वेश्चन मैंने आपको कल कराए थे, पचास आज करा रहा हूँ, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा, सभी बच्चे अपनी तैयारी जांचें। CISF केंद्रीय सुरक्षा बल जो एग्ज़ाम आने वाला है उसका मॉडल प्रैक्टिस सेट चल रहा है। तो देखिए क्वेश्चन सामान्य ज्ञान से स्टार्ट हो रहे हैं आपके। फर्स्ट क्वेश्चन है यानी कि फिफ्टी वन क्वेश्चन है आपका। देखिए आपके सामने है क्वेश्चन। जीएनपी और जीडीपी के बीच एकमात्र अंतर यह है कि जीडीपी में डैश से आय शामिल नहीं है। आपको भरना है, चार ऑप्शन आपके सामने है। अब आंसर का जवाब दीजिए, कुछ सेकंड आपके पास हैं। हाँ तो देखिए राइट आंसर होगा आपका टू, यानी कि विदेश में, ठीक है। तो यहाँ क्या आएगा आपका बीच में, विदेश में, ठीक है बच्चों। तो नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक राष्ट्र की यानी कि डैश एक राष्ट्र की अपने नागरिकों की जीवन स्तर को सुधारने की क्षमता को दर्शाता है, यानी कि लिविंग स्टैंडर्ड को हम कैसे सुधारा जाए, ठीक है, तो उसको दर्शाता है। तो चार विकल्प आपके सामने हैं, जल्दी से अपने आंसर को चुनिएगा। हाँ तो देखिए राइट आंसर है आपका टू, ठीक है, राष्ट्रीय विकास, यानी कि जीवन स्तर को अगर हमारा जीवन स्तर अच्छा होगा तो राष्ट्रीय विकास भी अच्छा होगा। लाजमी सी बात है, अगर घर में सब कमाने वाले हैं तो घर भी अच्छा होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, जल्दी से अपना आप आईक्यू चेक करते रहेंगे। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कितने भाग हैं, यानी कि जो संविधान है उसमें कितने भाग हैं। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, आप अपना राइट आंसर चुनिएगा। तो देखिए राइट आंसर होगा इसका फर्स्ट, ठीक है। समय बहुत कम मिलता है, सौ क्वेश्चन होते हैं आपके, ठीक है। तो देखिए राइट आंसर क्या है, ट्वेंटी फाइव। भारतीय संविधान में कितने भाग हैं, ट्वेंटी फाइव। नेक्स्ट आंसर क्वेश्चन देखते हैं। हाँ तो देखिएगा, जब संसद सत्र में होता है तो सबसे पहले कौन सा काल से शुरू होता है, यानी कि जब संसद का सत्र चलता है तो उसमें कौन सा काल से शुरू होता है। तो चार काल आपके सामने है, जल्दी से राइट आंसर चुनिएगा। दो सेकंड का समय आपके पास है।
तो देखिए राइट आंसर होगा आपका टू, प्रश्न काल। यानी कि सबसे पहले जब संसद का सत्र स्टार्ट होता है तो क्या काल चलता है हमारा? प्रश्न काल। प्रश्न काल में प्रश्न चलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, जब संसद सत्र में होता है तो सबसे पहले कौन सा काल से शुरू होता है? ठीक है, तो क्वेश्चन रिपीट हो गया है, कोई बात नहीं, तो इसका आंसर होगा प्रश्न काल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखते हैं। तो देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, चोल शिलालेख यानी कि चोल शिलालेख में उल्लेखित निम्नलिखित भूमि की श्रेणियों में से कौन सा सही ढंग से नहीं जोड़ा गया है? चार विकल्प आपके सामने हैं, जल्दी से आप आंसर चुनिएगा। तो देखिए राइट आंसर होगा आपका फोर, ठीक है, बेलान विघिनत जैन संस्थानों को दी गई भूमि, ठीक है। तो देखिए राइट आंसर आपका फोर है, थोड़ा सा मैं आपको ऊपर दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर है, ठीक है, बेलानविगत जैन संस्थानों को दान दी गई भूमि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विधेयक में प्रावधान दिया गया है कि भारतीय न्यायाधीश भी यूरोपियन व्यक्तियों पर मुकदमे चला सकते हैं ताकि भारत में काम करने वाले अंग्रेज और भारतीय न्यायाधीशों के बीच समानता स्थापित की जा सकते, यानी कि समानता का मतलब आपस में कोरिलेशन, सह संबंध, ठीक है। तो जल्दी से आप बताइए राइट आंसर चुन के, चार ऑप्शन आपके सामने है। तो राइट आंसर होगा आपका टू, इलवर्ड बिल। उसका क्या नाम है? इलवर्ड बिल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आठ ग्रहों में पृथ्वी सूर्य से कौन से स्थान पर स्थित है? यानी कि जो हमारे आठ ग्रह हैं, ठीक है, तो उनमें से पृथ्वी सूर्य से कौन से स्थान पर है? जल्दी से बताइए राइट आंसर। चार आंसर आपके सामने है। हाँ तो देखिए राइट आंसर होगा तीसरा, ठीक है, यानी कि तीसरे। तो पृथ्वी कौन से स्थान पर है? तीसरे स्थान पर। आप ध्यान रखेंगे, ठीक है, अपनी मेमोरी क्षमता पावर बढ़ाते रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखते हैं।
तो देखिए क्वेश्चन है, उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा यानी कि जो कर्क रेखा होती है उत्तर ध्रुव आर्कटिक वृत्त, दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा, दक्षिणी ध्रुव अंटार्कटिका वृत्त के बीच वाले कटिबंध क्या कहलाते हैं? ठीक है, तो चार विकल्प आपके सामने हैं, जल्दी से आंसर चुनिएगा। तो देखिए राइट आंसर होगा आपका फर्स्ट, शीतोष्ण कटिबंधीय। ठीक है, समय बहुत कम मिलता है, सौ सौ क्वेश्चन होते हैं, इसलिए थोड़ा सा फास्ट। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन ये दिया है, इसके आंसर आ गए हैं। जिन विशिष्ट संरचनाओं यानी कि विशिष्ट संरचनाओं अथवा स्वभाव की उस उपस्थिति किसी पौधे अथवा जंतु को उसके परिवेश में रहने के योग्य बनाती है तो वो कहलाता है यानी कि परिवेश। अब देखिए परिवेश का मतलब होता है माहौल। हम जैसे माहौल में रहेंगे वैसे ही माहौल का हमारे ऊपर साइकोलॉजिकल प्रभाव होता है, जैसे आप देखते भी हैं। ठीक है, जुआरी जुआरी में खेल रहना पसंद करता है, पीने वाले पीने वालों में रहना पसंद करेंगे। ठीक है, तो ये होता है हमारा साइकोलॉजिकल परिवेश। ठीक है, अब इसके हम आंसर चूज करते हैं, आगे देखते हैं। तो देखिए ये आंसर चार आंसर दिए हैं आपको, जल्दी से चुनिएगा, दो सेकंड का समय आपके पास है। तो राइट आंसर होगा इसका फर्स्ट, अनुकूल, यानी कि अनुकूल बनाना, माहौल को जो है हमें अनुकूल बना लेना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण में निर्मुक्त O2 का स्रोत डैश है। O2 oxygen gas होती है। ठीक है, तो प्रकाश संश्लेषण होता है यानी कि सूर्य से जो सूर्य की उपस्थिति में पेड़ पौधे अपना भोजन बनाते हैं। ठीक है, तो उसमें जो है O2 का स्रोत है। अब देखिए चार विकल्प आपके सामने है, जल्दी से राइट आंसर चुनिएगा। तो देखिए राइट आंसर होगा आपका जल, यानी कि प्रकाश संश्लेषण में निर्मुक्त O2 का स्रोत है जल। तो जल के द्वारा जो है बाष्पीकरण ऑक्सीजन हमारी विसर्जित हो जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्वस्थ व्यक्ति में डायस्टोलिक दाब एच जी के मिलीमीटर में होता है। चार राइट आंसर हैं आपके सामने। तो देखिए चार विकल्प में से आपको आंसर सही आंसर चुनना है, तो चुनिएगा जल्दी से।
तो देखिए राइट आंसर होगा आपका टू। राइट आंसर क्या है आपका? टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रति सेकंड होने वाले दोलनों की संख्या को क्या कहते हैं? प्रति सेकंड होने वाले दोलनों की संख्या को क्या कहते हैं? ठीक है, तो देखिए चार विकल्प आपके सामने, जल्दी से आंसर चुनिएगा। तो इसका आंसर होगा हमारा फर्स्ट, ठीक है, आवृत्ति, यानी कि दोलनों की संख्या को क्या कहते हैं? आवृत्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रति सेकंड होने वाले दोलनों की संख्या को क्या कहते हैं? आवृत्ति। अभी रिपीट हो गया ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे चलते हैं। तो देखिए क्वेश्चन है, अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब वस्तु से डैश। अवतल दर्पण, एक दर्पण दो प्रकार के होते हैं, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण। ठीक है, तो अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब वस्तु से डैश डैश है। तो देखिए विकल्प आपके सामने है, राइट आंसर चुनिएगा जल्दी से। तो राइट आंसर होगा आपका हमारा फोर, छोटा या बड़ा हो सकता है, यानी कि जो उसका प्रतिबिंब बन सकता है वो छोटा या बड़ा बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब वस्तु से डैश डैश। तो देखिए राइट आंसर होगा छोटा या बड़ा। क्वेश्चन रिपीट हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कंप्यूटर शब्दावली में एक एक बग क्या है? तो देखिए कंप्यूटर शब्दावली में ये आपको दिया गया है, एक बग क्या है। तो आंसर चुनिएगा जल्दी से। तो सिक्सटी फोर का आंसर होगा आपका टू, कंप्यूटर प्रोग्राम में त्रुटि। क्या होता है? कंप्यूटर प्रोग्राम में त्रुटि। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर दे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है आपका। ठीक है, तो आंसर होगा आपका कंप्यूटर प्रोग्राम में त्रुटि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। लोहे को जिंक की परत के द्वारा संरक्षित करने की प्रक्रिया कहलाती है। अब डैश आपके सामने है, चार विकल्प हैं, जल्दी से आंसर चुनिएगा।
तो देखिए राइट आंसर होगा गैल्वीनीकरण। क्या कहेंगे हम? गैल्वीनीकरण। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए फिर से क्वेश्चन हमारा रिपीट हो गया, लोहे की जिंक की परत को द्वारा संरक्षित करने की प्रक्रिया कहलाती है, तो गैल्वीनीकरण। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आगे चलते हैं। क्वेश्चन आपके सामने है, सीमेंट डैश कंकड़ डैश स्थूल बालू जल का एक मिश्रण, यानी कि मिश्रण इनको कहलाता है। अब क्या कहलाता है? आप जल्दी से, चार विकल्प आपके सामने, जल्दी से अपनी मेमोरी क्षमता को चुनिएगा, जल्दी आंसर बताइए मुझे। तो देखिए राइट आंसर होगा आपका टू। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन आगे चलते हैं। तो देखिए निम्नलिखित में से ओजोन के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है, यानी कि ओजोन परत, ओजोन परत हमारी जो अल्ट्रावायलेट किरणें होती है उससे बचाती है। ठीक है, अब राइट आंसर चार विकल्प हैं आपके सामने, राइट आंसर आपको चुनना है, तो जल्दी से बताइएगा। तो राइट आंसर होगा टू। राइट आंसर क्या है? टू। ओजोन पृथ्वी की सतह के निकट स्थिर होता है। ठीक है, तो देखिए राइट आंसर आपके सामने है, ओजोन परत हमारी अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाती है। ठीक है, नेक्स्ट आगे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा वेब पोर्टल घरेलू कोयले के उपयोग में लचीलेपन की सुविधा के लिए है? अब चार विकल्प आपके सामने हैं, जल्दी से राइट आंसर बताइएगा मुझे, टाइम दो सेकंड का है, ज़्यादा से समय नहीं है। तो देखिए राइट आंसर होगा आपका थर्ड, कोयला, कोयला मित्र, कोयला मित्र के नाम से जाना जाता है कोयला। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट आगे चलते हैं। रक्त समूह की खोज किसने की थी? रक्त समूह होता है हमारा ब्लड ग्रुप, ब्लड ग्रुप कहते हैं, जैसे कि चार ब्लड ग्रुप होते हैं, ओ पॉजिटिव यानी कि O positive, A B positive, A positive, B positive. ठीक है, निगेटिव भी होते हैं इनमें, अब निगेटिव भी होता है, पॉजिटिव भी होता है। तो ओ जो है इसमें सर्वदाता होता है, सर्वदाता का मतलब होता है यानी कि सभी को दे सकता है। ए बी सर्वग्राही होता है यानी कि वो सभी से ले सकता है, किसी से भी उसको ब्लड की ज़रूरत पड़ती है तो वो ले सकता है, और ओ सभी को दे सकता है। ठीक है, अब चार विकल्प आपके सामने हैं, अब जल्दी से मुझे आंसर चुन के बताइएगा।
तो देखिए रक्त समूह की खोज किसने की थी? तो ये है इन वैज्ञानिक का नाम है आपका Karl Land Landsteiner, Karl Landsteiner. ठीक है बच्चों, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैंने आपको थोड़ा सा डिस्प्ले भी कर दिया है इसका, ठीक है, डिस्क्राइब कर दिया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखते हैं। मनप्रीत सिंह किस खेल से जुड़े हैं? यानी कि मनप्रीत सिंह एक खिलाड़ी हैं, अब ये किस खेल से जुड़े हैं? चार विकल्प आपके सामने हैं, जल्दी से मुझे राइट आंसर चुनिएगा, बताइए जल्दी फुर्ती से। हाँ तो देखिए राइट आंसर होगा इसमें आपका फर्स्ट, मनप्रीत सिंह किस खेल से जुड़े हैं? हॉकी से, आपको याद हो गया होगा। ठीक है, अपने नोटबुक में याद करते रहें और उसमें नोटबुक में नोट्स बनाते रहें। ठीक है, कोलम किस राज्य का पारंपरिक लोक कला है? यानी कि कोलम जो है किस राज्य का पारंपरिक लोक कला है? तो जल्दी से चार विकल्प आपके सामने हैं, जल्दी से आंसर चुन के बताइएगा मुझे। तो देखिए राइट आंसर होगा आपका केरल। अब कोलम जो है वो किस राज्य का पारंपरिक लोक कला है? केरल का। ठीक है, याद करेंगे और अपने नोट्स बनाते रहेंगे, कॉपी में लिखते रहेंगे क्वेश्चन। ठीक है, दोबारा रिवीजन करते रहेंगे या आप यूट्यूब चैनल के माध्यम से दोबारा रिवीजन कर लेंगे जब आपको समय मिले, कहीं भी किसी भी स्थान पर कहीं कहीं भी जा रहे हैं आप, ट्रेन में, बस में, रेल में, कहीं सफ़र कर रहे हैं, घर में हैं, आप किसी भी समय अपना आपको तैयारी जांच सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्यों में पित्त का उत्पादन किस अंग में होता है? एक पित्त रस बनता है जिस, ठीक है, तो ये देखिए चार विकल्प आपके सामने है, जल्दी से तुरंत बताइएगा। हाँ तो देखिए राइट आंसर होगा जिगर, जिसे हम क्या कह देते हैं, पित्तरस कहाँ बनता है? जिगर में। ठीक है, सॉरी थोड़ा ये मिस्टेक हो गया है। तो देखिए मनुष्यों में पित्त का उत्पादन किस अंग में होता है? तो पित्त का उत्पादन किस अंग में होता है? ठीक है, तो देखते हैं 72 का क्वेश्चन आंसर है आपका थर्ड, यानी कि जिगर। ठीक है बच्चों, ठीक है, क्या है? जिगर। नेक्स्ट देखते हैं, आगे चलते हैं। ओलिवर ट्विस्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो देखिए ओलिवर ट्विस्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन है? जल्दी से अपना चार विकल्प दिए हैं, राइट आंसर चुनिएगा। तो राइट आंसर होगा चार्ल्स डिकेंस। ठीक है, तो चार्ल्स डिकेंस आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रबल डोस्टिक सिक्सटीन भारतीय डैश सेना के बीच का एक संयुक्त अभ्यास था। तो संयुक्त अभ्यास कहाँ हुआ था ये? संयुक्त अभ्यास का मतलब होता है एक दूसरे की सेनाओं में आपस में युद्ध अभ्यास चलना, ठीक है। तो जल्दी से बताइएगा। तो देखिए चलिए, तो राइट आंसर होगा आपका कजाकिस्तान। तो संयुक्त अभ्यास कहाँ हुआ था? कजाकिस्तान में, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखते हैं, डैश तथा भारत के मध्य सैन्य संबंधों को बढ़ाने के लिए एक्यूवेरिन नामक एक संयुक्त सेना प्रशिक्षण अभ्यास मौजूद है। अब देखिए ये कहाँ हुआ है एक्यूवेरिन प्रशिक्षण, ठीक है। तो जल्दी से आपके सामने चार विकल्प हैं, राइट आंसर बताइएगा मुझे चुन के। तो देखिए राइट आंसर होगा इसका मालदीव। क्या है आपका? मालदीव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आगे चलते हैं। देखिए अब आपके सामने आ गई है हिंदी। तो हिंदी के कुछ क्वेश्चन हैं, तो हिंदी में आप देखिए निर्देश दिए गए हैं, 76 से 80 रिक्त स्थान भरें, यानी कि क्वेश्चन नंबर 76 से 80 तक। तो समझदार को डैश ही काफ़ी होता है, यानी कि समझदार को क्या होता है काफ़ी, जल्दी से बताइए आप चुन के। जो समझदार व्यक्ति होता है उसको हम क्या करते हैं? तो देखिए क्या करते हैं, इशारा। हमने समझदार को इशारा किया, वो इशारे से ही समझ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखते हैं, बेटे की सफलता का समाचार सुनकर पिता का हृदय डैश हो गया। अब बेटे की सफलता का, अगर आप सफल हो जाते हैं, C I S F exam qualify कर लेते हैं, नौकरी पर पहुंच जाते हैं, तो आपके माँ बाप को क्या मिलेगा, ठीक है। तो जल्दी से उन, उनके पिता का हृदय क्या उठा, तो आप जो है डैश में आप जो है जल्दी भरिएगा। चार विकल्प आपके सामने हैं, जल्दी से मुझे राइट आंसर बताइएगा। हाँ तो देखिए राइट आंसर होगा आपका प्रफुल्लित, यानी कि माँ बाप को अगर उनके बच्चे अच्छा काम कर लेते हैं तो माँ बाप को क्या मिलती है, खुशी, और वो मन ही मन में प्रफुल्लित हो जाते हैं, ठीक है। तो वैसे ही आप सब लोग भी, मुझे आशा है CISF exam में क्वालिफाई करके अपने माँ बाप को यानी कि खुशियों की बौछार करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौसम विभाग ने तूफान आने की डैश दी है। अब देखिए मौसम विभाग जो है पहले ही क्या दे देता है, तो जल्दी से बताइएगा। तो देखिए राइट आंसर होगा आपका चेतावनी। राइट आंसर क्या होगा आपका? चेतावनी। यानी कि मौसम विभाग जब तूफान आने की स्थिति होती है तो पहले ही सचेत कर देता, चेतावनी दे देता है कि जो है सभी जनता सावधान रहे, सुरक्षित रहे। आजकल टेक्निकल ज़माना है, साइंस बहुत आगे पहुँच गई है, तो हमें जैसे बारिश का फोरकास्ट हो जाता है, यानी कि बारिश का, कल की बारिश का आज ही हमें नेट पर पता चल जाएगा कि कितने दिन तक बारिश होने वाली है। ठीक है, तो नेक्स्ट आगे देखते हैं।
पंखे का तार निकाल दिया इसका कभी लौटा दाना।
दीदी एक मिनट, आवाज़ मत करो। हाँ तो देखिए आगे देखते हैं बच्चों। प्रेमचंद की कहानियों में हमें ग्रामीण जीवन की डैश डैश देखने को मिलती है। तो देखिए जल्दी से क्या देखने को मिलती है, आगे देखिएगा। तो देखिए राइट आंसर होगा आपका झांकी, यानी कि थर्ड। प्रेमचंद की कहानियों में हमें ग्रामीण जीवन की डैश देखने को मिलती है, तो क्या कहते हैं इसे बच्चों? झांकी। ठीक है, तो झांकी होती है जैसे कि आप नाटकों में, सीरियलों में देखते हैं, ठीक है, किसी रंगमंच पे देखते हैं, बच्चे प्रस्तुत करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? झांकी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आगे। सीमा पर सैनिकों का जीवन बहुत ही होता है डैश डैश। तो देखिए जल्दी से राइट आंसर चुनिएगा आप, क्या होगा? तो देखिए राइट आंसर होगा आपका कठोर, यानी कि सीमा पर सैनिकों का जीवन कैसा होता है बच्चों? कठोर। तो आप भी CISF exam में क्वालिफाई करने वाले हैं, सभी जो है आप देश की सेवा में जाने वाले हैं। तो देखिए हमारा जीवन किस प्रकार का हो जाएगा? कठोर। ठीक है, तो राइट आंसर क्या होगा आपका? फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आगे चलते हैं। यानी कि लाल पीला होना का अर्थ है। अब लाल पीला हो जाना, कोई किसी का चेहरा लाल पीला हो जाता है तो इसका अर्थ होगा, तो जल्दी से बताइए, चार विकल्प आपके सामने हैं। तो देखिए राइट आंसर होगा आपका बहुत क्रोधित होना, यानी कि आप उसके फेस से आंक सकते हैं, कोई लाल पीला हो रहा तो आप समझ जाओ कि वो आपके प्रति बहुत क्रोधित है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका टू है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आगे चलते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, चार दिन की चांदनी। अब चार दिन की चांदनी एक मुहावरा है का मतलब है, तो जल्दी से चार विकल्प आपके सामने हैं, जल्दी से राइट आंसर बताइएगा। तो देखिए क्षणिक सुख, चार दिन की चांदनी का मतलब है चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात का मतलब है यानी कि कुछ पल के लिए सुख, क्षणिक सुख। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
बाघ का स्त्रीलिंग, अब बाघ जो है उसका स्त्रीलिंग क्या होगा? ठीक है, तो चार विकल्प आपके सामने हैं, तो जल्दी से राइट आंसर चुनिएगा। तो देखिए राइट आंसर होगा बाघ का स्त्रीलिंग क्या होगा? बाघिन। ठीक है बच्चों, तो आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनको नोट करते रहेंगे। जिन जिसमें बड़े जंगली जानवर रहते हैं उसको क्या कहते हैं? जो बड़े जंगली जानवर रहते हैं, ठीक है, जैसे हमारे घर में गाय रहती हैं तो उसको हम गौशाला कहते हैं, वैसे ही जिसमें बड़े जंगली जानवर रहते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं? जल्दी से बताइए, चार विकल्प आपके सामने हैं। तो देखिए राइट आंसर क्या होगा आपका? कंदरा। उसको हम क्या कहेंगे? कंदरा। उसको हम क्या कहेंगे? कंदरा। ठीक है, आगे ध्यान रखेंगे हम, उसको क्या कहेंगे हम? कंदरा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आगे चलते हैं। पूजा का विशेषण है, पूजा का विशेषण है, ठीक है, तो पूजा का विशेषण है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर। तो पूजा का विशेषण है पूज्य। पूजा का विशेषण क्या होगा? पूज्य, यानी कि विशेषण मतलब विशेषता बताने वाला, पूज्य। ठीक है, नेक्स्ट आगे चलते हैं। देखिए निर्देश दिए गए हैं 86 से 89। इन प्रश्नों में एक वाक्य को तीन भागों में विभक्त किया गया है, जिनमें से एक भाग में त्रुटि हो सकती है, तो आपको त्रुटि वाला चयन सही शब्द चुनना है। तो देखिए चार विकल्प दिए गए हैं, कौन सा गलत है जल्दी से चुनिएगा। ठीक है, तो देखिए सड़क ऊपर, सड़क ऊपर, सड़क ऊपर त्रुटि है, घोड़ा गाड़ी दौड़ रही थी, कोई त्रुटि नहीं है, तो सड़क ऊपर नहीं होता है। ठीक है, ये गलत है, तो सड़क ऊपर सेकंड विकल्प आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी उसी में से ही है। ठीक है, जो आपने पहले वो पढ़ी ली है, तो गलत चुनना है, तो जल्दी से चुनिएगा चार विकल्पों में से आंसर। तो 87 का होगा, देखिए समय का पाबंदी, समय का पाबंद, ठीक है, किसी भी काम में, तो आंसर क्या होगा आपका? समय का पाबंदी, ये गलत है बच्चों। ठीक है, यानी कि ये शब्द सही नहीं है। नेक्स्ट आगे देखते हैं, इनमें से रॉन्ग आंसर चुनिएगा जल्दी से। 88 में से चार विकल्प आपके सामने हैं। तो देखिए रॉन्ग आंसर होगा आपका उस स्थान में, उस स्थान पर। ठीक है, तो ये पहला वाला एक बहुत बड़ी झील है, कोई त्रुटि नहीं है, तो पहले आंसर में त्रुटि है। ठीक है, तो राइट आंसर पहला वाला होगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं। समय पर सोना और जागना स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़रूर है, कोई त्रुटि नहीं है, तो देखिए जल्दी से बताइएगा।
तो राइट आंसर होगा आपका बहुत ज़रूर। कौन सा है? बहुत ज़रूर, इसमें त्रुटि है, ठीक है, बहुत ज़रूरी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोपनीय। तो देखिए गोपनीय, इनमें से चार विकल्पों में से कौन सा शब्द आएगा, जल्दी से चुनिएगा। तो गोपनीय का मतलब क्या होता है? पारदर्शी, ठीक है, उल्टा क्या हो जाएगा? पारदर्शी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आगे, शिथिल। अब शिथिल, तो शिथिल देखिए, शिथिल का क्या होगा? चं, शिथिल का मतलब क्या होगा? शिथिल का चंचल। शिथिल है मतलब का छोटा है, यानी कि बिल्कुल बेकार है, शिथिल है, ठीक है, यानी कि आलसी है, तो चंचल, उसका उल्टा क्या हो गया हमारा? चंचल। नेक्स्ट शब्द देखते हैं, एक रस। एक रस, अब इसका उल्टा क्या होगा? 92 का आंसर देखिएगा। तो एक रस का जल्दी से चुनिएगा, तो राइट आंसर होगा विविध। निर्देश देखिए 93, 90 से 5 पर्यायवाची शब्द चुनने हैं। पादप का पर्यायवाची बताइएगा जल्दी से। तो पादप का पर्यायवाची होगा आपका पौधा। पादप का पर्यायवाची क्या होगा आपका? पौधा, ठीक है। इनको नोट भी करते रहना, अपनी नोटबुक में नोट करते रहें, नोट्स बन जाएँगे आपके, यही नोट्स बन जाते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, गिरी। जल्दी से पर्यायवाची बताइए गिरी। तो देखिए गिरी का पर्यायवाची होगा आपका पर्वत। गिरी को हम दूसरे किस नाम से जानते हैं? पर्वत, ठीक है। पर्यायवाची बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, यानी कि एक शब्द के कई सारे नाम ले होते हैं, उनको हम देखते हैं किस किस नाम से पुकारा जाता है। नेक्स्ट आके देखते हैं शिखा। तो शिखा का पर्यायवाची क्या होगा जल्दी से बताइए। तो शिखा का पर्यायवाची होगा पहाड़। शिखा का पर्यायवाची क्या होगा? पहाड़। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निर्देश दिए गए हैं 96 से 98, सही संधि का चयन करें। तो संधि, अब संधि देखिए परंतु, परंतु में कौन सी संधि बनेगी जल्दी से चुनिएगा। चार विकल्प आपके सामने हैं। तो देखिए संधि हमारी क्या होगी? थर्ड, परम प्लस तू, ठीक है, ये संधि बनेगी हमारी। परम मैं में हलंत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्वागत। अब स्वागत में कौन सी संधि आएगी जल्दी से आप बताइएगा, चुनिएगा। चार आंसर आपके सामने है क्वेश्चन विकल्प।
तो देखिए राइट आंसर होगा सु प्लस आगत। क्या होगा? स्वागत। सु प्लस आगत तो स्वागत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सरोवर, सरोवर का, सरोवर का देखिए संधि विच्छेद क्या होगा, जल्दी से आंसर सुनिएगा आप। तो देखिए सरोवर का संधि विच्छेद होगा आपका सरह प्लस वर। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं, निर्देश दिए गए हैं 90 से 100 के बीच में विलोम शब्द चुनने हैं। विलोम का मतलब उल्टा चुनना है। ऊपरी लिखित, ऊपरी लिखित का उल्टा क्या होगा, जल्दी से बताइएगा। तो ऊपरी लिखित का उल्टा होगा बच्चों अधोलिखित। ठीक है, याद हो जाने चाहिए आपको तुरंत जो है, यानी कि रिवीजन करते करते हमें याद हो जाना चाहिए, तभी हम एग्जाम में क्वालिफाई कर सकते हैं। सीधा फोकस यही होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। अब आती है आपकी कुछ, देखिए इसका भी राइट आंसर क्या होगा आपका, अधोलिखित। ये क्वेश्चन आपका दोबारा रिपीट हो गया है, तो इसका क्या होगा, अधोलिखित। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं गरल। अब गरल शब्द का जो है उल्टा क्या होगा, तो जल्दी से चुनिएगा। अमृत। गरल का उल्टा क्या होता है, अमृत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब आपकी देखिए अथवा, अथवा का मतलब होता है 25 क्वेश्चन आते हैं हिंदी के और 25 आते हैं इंग्लिश के। ठीक है, तो आपको जो है या तो इंग्लिश कर लो या हिंदी कर लो। जिस स्टेट में अगर हिंदी कंपलसरी है तो हिंदी करेंगे, इंग्लिश कंपलसरी है तो इंग्लिश करेंगे। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप इंग्लिश के। ठीक है, जो general English है डायरेक्शन दे रखे हैं 76 से 77। ठीक है, in the following question some parts of the sentence may have errors, यानी कि एरर आपको छाटने, एरर मीन्स होती है कमी। Find out which parts of the sentence has an error and the select the appropriate, यानी कि सही word option if a sentence, यानी कि जो चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको चूज करना है। Is free from error select no error, अगर कोई एरर नहीं है तो आपको क्या करना है, नो एरर। ठीक है, तो देखते हैं 76 में। ठीक है, संतोष हैज, अब देखिए एक्टेड एनफ वेडी डिस्क्राइब, तो देखिए जल्दी से चुनिएगा।
गाड़ी का पता पता तो फ़ोन ना करते। भैया क्या पता इसे का बात है।
तो देखिए राइट आंसर होगा आपका 2। तो राइट आंसर आपका क्या है, 2, एक्ट एनफ वेडली 2। तो राइट आंसर ये है आपका।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सेवेंटी सेवन, इसमें एरर छांटिए, क्या एरर है? तो देखिए सेवेंटी सेवन का होगा first, no sooner the entered, first वाला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिए हैं, ये आपको डायरेक्शन दिया है। तो direction in the following question in the sentence given with blanks to be filled in the with an appropriate word, ठीक है, यानी कि सही वर्ड आपको चुनना है। Select the correct alternative out of the four, four में से सही शब्द चुनना है। तो देखिए this work is dash dash my dignity full dignity, तो देखिए क्या आएगा इसमें से, जल्दी से चुनिएगा। तो राइट आंसर होगा आपका below, V E L O W, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नीचे दिया है, she travelled dash the night, तो इसमें क्या आएगा? तो इसमें क्या आएगा आपका ड्यूरिंग, सेकंड आंसर है आपका ड्यूरिंग, क्या आएगा? ड्यूरिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए ये डायरेक्शन दे रखे हैं आपको, ठीक है, डायरेक्शन दे रखे हैं, तो डायरेक्शन सेम ही है सभी के डायरेक्शन लगभग, ठीक है। तो sentence give in with blanks with the field of the written and appropriate word, select the correct alternative out of the four, four में से आपको चुनना है। तो this work is dash my dignity, तो देखिए जल्दी से चुनिएगा। तो पहले का फर्स्ट है, ये क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, दूसरे का होगा ड्यूरिंग, ठीक है, फिर से ये क्वेश्चन रिपीट हो गए हैं, कोई बात नहीं, हमारा भी रिवीजन हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए इसके डायरेक्शंस भी सेम है, तो देखिए आपको चुनना है। तो select the one which of the expresses the meaning of the given words, इनका मीनिंग देना है, यानी कि कन्फ्यूज का मीनिंग क्या होगा सही, ठीक है। तो चारा विकल्प आपके सामने है, जल्दी से चुनिएगा। तो देखिए इसका होगा एडमिट, कन्फ्यूज का मतलब क्या होता है? एडमिट, ठीक है। कन्विक्ट, अब कन्विक्ट का मतलब क्या होता है? तो जल्दी से आप चुनिएगा। तो कन्विक्ट का मतलब होता है कल्प्रिट, ठीक है। आंसर क्या होगा? कल्प्रिट। इसका आंसर ये वाला होगा कल्प्रिट, ठीक है, यानी कि चौथा वाला है और इसमें एडमिट है, ठीक है। नेक्स्ट आंसर देखते हैं, आगे चलते हैं क्वेश्चन। क्रीप का देखिए, तो जल्दी से सही शब्द चुनिएगा। क्रीप का मीनिंग क्या है? तो देखिए क्या होगा, tip top, tip top. Creep का मतलब होता है टिप टॉप, ठीक है।
नेक्स्ट आगे देखते हैं। तो देखिए डायरेक्शन दिए गए हैं। In the following question out of the given four alternative select the one which is the opposite. यानी कि अब हमने क्या करना है, अपोजिट। अपोजिट का मतलब होता है उल्टा। जैसे अभी हम हिंदी में देख रहे थे विलोम शब्द, ठीक है, पर्यायवाची। तो opposite word in meaning of the given word, in word जो दे रखे हैं इनका अपोजिट चुनना है, जल्दी से चुनिएगा। तो देखिए इसका अपोजिट होगा डिस्प्रूव, ठीक है, सेकंड वाला आंसर है आपका सेकंड, ठीक है। नीचे वाले क्वेश्चन में देखते हैं तो नीचे वाले में होगा आपका अनफेयर का उल्टा क्या होगा, अपोजिट, जल्दी से सुनिएगा। तो देखिए अनफेयर का होगा जस्ट, अनफेयर का फोर आंसर होगा जस्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए directions in the following question out of the four given alternatives select the alternative which best expresses the meaning of the idioms and phrases. Idioms and phrases होते हैं इंग्लिश में, बहुत काम के होते हैं बच्चों इडियम्स और फ्रेजेस सभी जो है इनको याद करना, ठीक है। इडियम्स, इडियम्स और फ्रेजेस के माध्यम से हम बहुत लंबी बात छोटे से शब्दों में कह देते हैं। तो देखिए make a fool of oneself, make a fool of oneself, तो इसका अर्थ चुनिएगा जल्दी से क्या होगा। तो देखिए टू बी स्टूपिड, तो देखिए इसका मतलब क्या है, make a fool of oneself, तो टू बी स्टूपिड, स्टूपिड का मतलब होता है शरारती, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कॉल डाउन, कॉल डाउन का 87 में, तो देखिए राइट आंसर होगा कॉल डाउन का टू स्कोल्ड, क्या होगा, टू स्कोल्ड। थर्ड वाला आंसर आपका टू स्कोल्ड, ठीक है। कौन सा आंसर है, थर्ड वाला, ये जिस पे बिंदी लगाई है मैंने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए improve the brackets parts of the sentence you and she have finished. अब देखिए ब्रैकेट में जो है तो इसको आपको चुनना है और सेंटेंस को इम्प्रूव करना है, जल्दी से बताइएगा। तो क्या आ जाएगा, योर, योर वर्क, सेकंड वाला आ जाएगा ये, सेकंड योर वर्क, फर्स्ट नहीं है, सेकंड वाला आंसर है, ठीक है। कौन सा आंसर है, सेकंड वाला, जिस पे मैंने बिंदी टिक कर रखी है। नेक्स्ट देखते हैं, ही ब्रैकेट में has been playing cricket now. तो देखिए क्या आएगा, चार विकल्प दिए हैं आपके सामने, चारों विकल्प में से क्या आने वाला है, जल्दी से आंसर चूज करिएगा।
तो देखिए इज प्लेइंग आ जाएगा, he is playing cricket now, ठीक है, ही के साथ इज आती है तो he is playing cricket now, यानी कि वो अब क्रिकेट खेलने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए he is playing cricket now, तो कौन सा आंसर है? सेकंड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो डायरेक्शंस दे रखे हैं आपको, देखिए पहले in the following question out of the four given alternative select the alternative which is the best suitable of the word, ठीक है। तो देखिए इसमें आपको सूट जो करते हैं वो वर्ड आपको चुनना है। तो देखिए दो क्वेश्चन आपके नीचे दिए गए हैं, taut tissues is the joints, तो देखिए इसमें क्या आएगा, तो देखिए पहला आंसर आएगा लाइगीमेंट्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए a place for keeping dead body bodies before burial on the cremations, तो देखिए जल्दी से बताइएगा, चुनिएगा। तो 91 का आंसर होगा आपका फोर वाला, मॉर्चुरी, ठीक है। यानी कि देखिए a place for keeping dead bodies before burial on cremation, यानी कि उसको देखिए जब डेड बॉडी को जहाँ रखते हैं तो उस स्थान को हम क्या कहते हैं, तो मोर्चरी। उस स्थान को हम क्या कहते हैं, मोर्चरी। जिस स्थान पर मुर्दा घर, जिसे हम हिंदी में क्या कह देते हैं, मुर्दा घर। मुर्दे घर में तो लाश रखी जाती है तो उसको हम मोर्चरी कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है। तो सभी याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट वर्ड हैं। नेक्स्ट आगे चलते हैं। तो देखिए डायरेक्शंस आपको दिए गए हैं, तो डायरेक्शंस आपको दिए गए हैं। तो directions in the following question in the word has been written in four different ways of the which only one is the correctly spelled, select the correctly spelled word. आपको करेक्ट वर्ड आपको चुनने हैं। तो 92 में देखिएगा, तो करेक्ट वर्ड आपका होगा डेप्टोर, ठीक है, थर्ड वाला, थर्ड वाला करेक्ट वर्ड क्या है आपका, थर्ड वाला, ठीक है। करेक्ट वर्ड क्या है, करेक्ट वर्ड क्या है, थर्ड वाला, ठीक है। करेक्ट वर्ड क्या है, थर्ड, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं इसमें 93 में, तो इस 93 में करेक्ट वर्ड चुनिएगा टू, तो करेक्ट वर्ड क्या है, ऑटोमन, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, तो देखिए डायरेक्शंस 94 से 95 दे रखे हैं। रीअरेंज करना the part of the sentence in correct order, यानी कि रीअरेंज का मतलब है दोबारा से हमें अरेंज करना है। चिल्ड्रन बिल्ड, अब देखिए रीअरेंज करिए जल्दी से, कौन सा टॉपिक सही है। तो देखिए नीचे जो आंसर दिए गए हैं चार पी क्यू आर, तो पी क्यू आर को रीअरेंज करिए, यानी कि तीन सेंटेंस दिए गए हैं पी क्यू आर, तो तीनों को हमें रीअरेंज करना है, सेंटेंस कैसे सही आता है। तो जल्दी से करिएगा रीअरेंज। तो देखिए इसमें 94 में जो आंसर होगा आपका कौन सा होगा, थर्ड वाला रीअरेंज। तो क्यू पी आर क्या आएगा इसमें, क्यू पी आर क्या आएगा बच्चों, क्यू पी आर, ठीक है। तो थर्ड वाले क्वेश्चन में क्या आएगा आपका, क्यू पी आर। नेक्स्ट आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन में। तो देखिए अगले क्वेश्चन में सेवरल फैक्टर्स, तो देखिए इसमें क्या आएगा, इसका सही सीक्वेंस क्या होगा, आपको क्रम में चुनना है, ठीक है, आपको क्रम से चुनना है। तो देखिए जल्दी से चुनिएगा, जल्दी बताइएगा। तो देखिए इसका जो सीक्वेंस होगा वो होगा आपका टू वाला, ठीक है। तो टू वाला यानी कि पहले आर आएगा, देखिए ये आपको देख रखा पी क्यू आर, तो पहले क्या आएगा आर, आर वाला सेंटेंस आएगा, फिर पी वाला आएगा, फिर क्यू वाला आएगा, ऐसे हम इसे अरेंज कर देंगे, ठीक है। अरेंज का मतलब सही क्रम में कर दिया हमने, आया समझ में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए ये डायरेक्शंस दे रखे हैं, इसके भी डायरेक्शंस बहुत हैं, बहुत सारे हैं, फिर आपको क्वेश्चन मिलेंगे आगे। तो देखिए डायरेक्शंस पढ़ लेते हैं पहले, चलिए। तो डायरेक्शंस क्या कह रहा है, in the following passage some of the words है have been left out of the read the carefully and the select the correct answer, ठीक है। आपको करेक्ट आंसर चुनना है, अल्टरनेटिव लग देखिए तो ये 96, 97, 98, 99 के ये और 100 के सारे डायरेक्शन दे रखे हैं, ठीक है। तो बिटवीन ग्रैंड पेरेंट्स यानी कि between grandparents and the grandchildrens, इनके बीच में। तो देखिए 96 में क्या आएगा आपका, क्वेश्चन देख लेते हैं आप। तो देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है। तो क्वेश्चन देख लेते हैं। तो 96 में क्या आने वाला है, तो जल्दी से आंसर चूज करिएगा। तो 96 में आंसर होगा आपका फर्स्ट वाला bond, B O N D bond, ठीक है। अब 97 में आंसर क्या होगा, तो 97 में आंसर होगा टू, कैन नॉट। क्या होगा आंसर, कैन नॉट, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 98 में, तो 98 में आंसर क्या होगा, तो देखिए नाइन्टी एट का भी आंसर होगा पी डब्ल्यू आर, ठीक है, सेकंड होगा। नाइन्टी नाइन का देखिएगा तो नाइन्टी नाइन का होगा फन, नाइन्टी नाइन का क्या होगा? फन। डायरेक्शन आप ध्यान से पढ़ लेना इससे पहले सभी सवालों के। तो आंसर क्या होगा? फन। हंड्रेड का आंसर क्या होगा? थर्ड, ठीक है बच्चों। तो देखिए आज के ये आपके फिफ्टी क्वेश्चन पूरे हुए, ठीक है। फिफ्टी क्वेश्चन से इंग्लिश के एक्स्ट्रा क्वेश्चन थे ये, यानी कि इंग्लिश भी आती है, अथवा का मतलब होता है या तो हिंदी या अंग्रेजी, दोनों में से कोई भी एक भाषा करनी होती है कंपटीशन में। और जिस कंपटीशन में अगर मस्ट लिखा है तो मस्ट आपको वही भाषा चूज़ करनी है। हिंदी लिखा है मस्ट तो हिंदी, इंग्लिश लिखा है तो इंग्लिश मस्ट करनी होती है, ठीक है। तो बच्चों वीडियो को आप ध्यान से देखना और ध्यान से पढ़ना है और कई बार रिवीजन करना है और क्वेश्चन को कई कई बार लिख के प्रैक्टिस करेंगे, याद करेंगे, अपने नोट्स बनाते रहेंगे, ठीक है, अपनी कॉपी में लिखते रहेंगे, जिससे हमारी मेमोरी पावर क्षमता बढ़ती चली जाए। जितना हम अभ्यास करेंगे उतना ही हमारी विद्या आगे बढ़ती है और हमें सफलता के सीढ़ी चूमने से कोई नहीं रोक सकता है। आपको CISF exam में CISF जो एग्ज़ाम है उसमें सफल होने से कोई भी दुनिया की ताकत नहीं रोक सकती है। बट आप जो है वीडियो को बहुत अच्छे से देखिएगा, ठीक है, और अपने दोस्तों को लाइक करिए, लाइक लाइक करिए, शेयर करिए, ठीक है। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना है, ठीक है, और बेल आइकन बटन दबाना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है, जिससे मेरा मनोबल बढ़ता रहे और मैं मन से और अच्छे से आपको सारे जो प्रैक्टिस सेट हैं सब करा सकूं, ठीक है। बच्चों बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, ठीक है। तो प्लीज़ कृपया चैनल को VJ ONLINE CLASSES को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें, अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, गॉड ब्लेस यू। भगवान से मैं दुआ करूंगा आप सभी का सिलेक्शन हो जाए और मैं भी आपको सीमा पर देख के खुश हो जाऊं देश की सेवा के लिए, ठीक है। Okay, thank you.